हरी ओम तच्सत संत कबीर पाणी संत कबीर के प्रमाणी ग्रंथ बीजक से लिए हुए यह पद और उसके बारे में ग्रूप डिसकेशन में स्वागत है आज के सेशन में एसपी सिंग साफ सेलता जी कबिल जी विमी जी और विनोज जी तो हम आज चर्चा सुरू करेंगे 33 पेज पर ऐसा यह बहुत अच्छा पद है कबिल साफ का पिछली बार भी थोड़ी सी इस पर हमने चर्चा कर ली थी पर हम आज ऐसा बेद बिर्गुचन भारी बेद कटेब दीन अर दुनिया कौन पुरुख को नारी एक रुधिर एके मदमूतर एक चाम एक गुदा एक बूंदते स्रिष्ट रची है कौन बामन कौन सुदा मेरी आवाज सुनाई दे रही है बिल्कुल ठीक से सुनाई दे रही है तो कबिर सांग कह रहे है कि ऐसा ये दुनिया जो है ना ये बहुत भेद भरी है हर चीज में उसने भेद पैदा कर दिया है और उसकी दृष्टी उसका जो सोचने का तरीका है उसका जो देखने का तरीका है वो भेद वरा है क्योंकि कविर साहब मूलता अभेद के कभी है या अभेद के संथ है और यदि उनकी पहचान को हम देखने की कोशिश करें तो वो इस चीज को ही संसार में दुख का कारण मांते हैं कि हमारी दृष्टी जो है वो वेद भरी है हम चीजों को तोड़ कर देखते हैं अलग लग क संथ साहें क्योंक देखते उनको विला करने दो एसक्य के तरौना हुआ है कि हमारे जो दृष्टी तो आप जानते हैं जो हिंदू को घृते बुस्लिलं और में तो स Twitch hormones जो मुस्लिंग्यक्दीर ने और दुनिया आननिया संसार में और चाहिए कोई गरीब हो उचाहसंज कोई अमीर हो और पुरुष और नारी अब ये से इस्ट्री को वेद की दृष्टी से देखा जाता सामने तर समाज में तो वो कह रहें कि कौन पूरुष और कौन नारी है और बहुत अच्छा उद्र हण देते हैं तो पुरुष और नारी में कोई भेद नहीं एक ही रुधिर, एक मलमूतर, एक चामिज़, एक तरह से वो उनका चमड़ा है, एक तरह से उनका कून है, एक ही तरह की सारी शरीर की जो ववस्ताएं हैं, भी सब की सब एक ही तरह की है, सभी में एक तरह की क्रियाएं होती है, एक बूंते शिष्ट रची है, कौन बामन को उससे में ब्राम्हन और सुद्रों में और आज भी जिनको हम चोटी कहे जाने वाली जातियां कहते हैं वो ब्राम्हन अपने आपको सुरेश्ट मानते हैं जो भी जाती है апने आपको सुरेश्ट मानती है तो देखिए उस क्रश्ण उठाते हैं कभीड साथ मूंत उनकी प्रविर्थी प्रश्ण उठाने थी वह रचीज पर प्रश्ण उठाते हैं न एक तरह से उनका इक बेग्यानिक घ्रशी कौंड था जैसे एक साइंट्स जो है फर चीज髮 प्रस्ण उठाता है इसी तरह से वह उटतर देने से कहते हैं कि एक वूंदतेquinho विर से प्च्थ जान में लेता है concerning किसी बच्चे की चैणमें लेने की अलग नहीं होती है अब इस्त्री के स्विर से यह गध्चा जन्म लेता है तो एक सब्सक्राइब करने वाला तमोगुन ही और जो इश्वर है उसमें जिसको वी हम इश्वर का दरजा देते हैं मानते हैं कि वो सभी गुणों वाला है अच्छे कुणों वाला है तो कहते हैं कि जब वह सत्हुंगर फारी है हरी हरी में जिसमें इश्चा seben परमादा मानते हैं वो उसमें सभी तरह के मौदूर हैं तो फिर हमें भेध क्यों करना चाहिए है न एक कहे कभीर एक राम जपहुरू ही लोगों को शिखित करना चाहते हैं, जो ब्हेद रष्टी है इसको खतम कर दिए सब्सक्राइब खाटनल पद्धतियां हो सकते हैं सब्सक्राइब कुर्द्धियं लोगों के लिए अच्छी हो सकती हैं यद कि इसनिवी आप उनका रही करें और आ कि रहे हैं तो वो कह रहे हैं हिंदू तो रख न कोई है आपके अंदर का जो राम का करह राम हुआ है चो अडर्य है वी के अलीकषी है इसलिए जो मैं येужд 2023-20 कारण है इनमें बढ़ने से आप एक नई उल्जान में पढ़ आएंगे तो वह इस पद में यह कह रहे हैं तो दो बाते हमको पता चलती है कि एक तो उनकी चेतना बहुत तो चिस्तर पर थी और उस वह समान दरिश्टी से देखती थी और प्रस्ने करने की उनकी प्रवर्वर् जो धीरे-धीरे करके घर कर गई हैं लोगों के मन में और वो लोग उससे कोई लाव नहीं उठा रहे हैं उससे उनको आनी हो रही है यह उन्होंने इस पद में कहा है मज़ेदार बात यह कि उस समय काल में जो भी लोक कुईता रच रहे थे या जो भी इस समय कोई भी ऐसा हमको पोईट ये ये कोई ऐसा कभी ये कोई अश्वर्णत खरत नगर नहीं आता है जो इस बात को यहने कवीता इन तरह से इस तरह से मानी जाथी थी उस समय कि वो इस त ना वबीर है इतने उसके पास खाती हैं इतने गोड़े हैं कविता का काम समाजी की दुर्ष्टि कौन से समाज को जगाने के लिए कविता का काम यदि किसी ने किया है तो कभीर साब ने उस समय किया कि उन्होंने अलगी वो मूलता कभी नहीं थे याने कविता करने के लिए वो कोई अपनी बाते नहीं कह रहे थे लेकिन उन्होंने इस माध्यम से एक ऐसी गुंजाइश निकाली कि ये सारी समाजी के बाते हैं वो अपने इन पदों में कह सके तो उन्होंने मतलब उन बातों को चुछ हुआ जो एक मनुष्टा के लिए मु बहुत बड़ी चीज मानी एक दूसरे को मिलने को जुलने को प्रेम को उन्होंने बहुत बड़ी चीज मानी तो एक ये है फिर अगला पादिन का आतफिर्दी के फिर सवाल कर रहे हैं ये जो खुदाए मस्जिद बस्दू है तो और मलक को कहे केरा वो उस समय सिकंदर मुलक में कौन रहता है सारे मुलक में नहीं रहता है क्या हूँ जब जैसे हमारे हिंदू माने ता मैं कहते हैं कणकण में भगवान है पत्ते में भी है फूड में भी है पेड़ में नदी में भी है इसी तरह वो कहते हैं कि यदि आप ये मानते हो उन्हें कोई मस्जिद से पर वो कहते हैं कि में मस्जिद में नहीं रहता है आपकी कोई पूज्जाश इस्थान है आपने बना लिया है शूइदा की दरिश्टी से आपने चहर्च बना लिया है या आपने कोई मंदिर बना लिया या मनुस्य के लगवग हर समाज ने, हर धर्म ने, पोई ने कोई इस्थान बनाया, लेकिन वो सवाल पूचते हैं कि यदि आप, वो ओ, मुक्ता, जो परवात्माश की परिकल्ब बना है, उसको ब्यापक करना चाहते हैं, वो उसको मंदिर म कोई भी शाधन नहीं है उसके पास सिर्फ अपना सरीर है इसके बार-बार वो अपने सरीर को ही मंदिर बनाने लेने की बात कहते हैं क्योंकि एक गरीब एक्ति है वो तिती तक नहीं पहुंच सकता है मंदिर तक नहीं पहुंच सकता है उसके आसपास कोई शास्तर नहीं है उस सब्सक्राइब काने उन स्थानों तक पहुची क्योंकि वो न को छूती थी उनकी भासा में ती इसलिए कभीर साब के पद आपको पंजाबी में मिलेंगे मौडिया में मिलेंगे बंगाली में इसके लोग कभीर के पद मिलेंगी क्योंकि उनकी भासा से सम्माद करते थे अभी आपने जैसे कहा तभी में जी एक दिन कह रही थी कि कुछ लोग अंग्रेजी की बज़े से तो देखे भासा एक बहुत बड़ी बाधा होती है और उस समय की भासा थी संस्क्रित अब संस्क्रित हर कोई तो नहीं इस तरह की जो धर्मी की भासा थी वो vaccin आग्याओं तक पहुंच पाना करेका अदमी के लिए मुस्किल था सब्सक्रित में था जब इस वह द्हाब बहुत बड़ा सवाल था क्योंकि यह यह जो धर्म सत्ता में बैठे लोग है उनको बहुत बेचेंड करता था तो उन्होंने कहा जो खुदा मस्जीद वस्ट हो और मुलक में कौन है पिर और मुलक में खुदा नहीं है यह सवाल उठाते हैं तीरत मुरत अर्नाम निवासी बा सत्ता नहीं है क्या तो फिर जगत कैसे चल रहा है यदि कोई इस्वरी सत्ता नहीं है तो फिर यह पूरा जो संसार है कि किस तरह से चल रहा है बिना इश्वर के बिना परमात्मा के चल रहा है क्या यदि आप ऐसा मानते हैं यह सवाल उठाते हैं तो उनके जो प्रस्ण थे वो उच्चबर और उनकी जो नेतिक मानिता हैं उस समय बन गई थी उसको वो बक्षे अधार्ड दवा दे थे वो बिच्चिदे तिल में ला जाते थे उनके इस प्रशनों से क्योंकि एक लंबे समय से बहुत सी अधार्ड़ा बन जाती हैं हम उसको ऐसा समझने लगते हैं कि बस यही सकते हैं तो जब उसको सवाल उठाते थे तो बहुत सारे लोग और यही बात दिखे जैसे इसमें एक रिफ्रेंस आए सुकराट के जैसे वो अग्यानी बन कर पश्चने करते हैं कभी कभी पंड़तों मुलाओं के ग्यान की फूल खोल देते हैं है ना जिस समग विचार हैं उनको तोड़ने के लिए बहुत कुछ ऐसी घटनाएं करते थे जैसे कन्फूशियस के जीवन का एक वदार रहने के वहां कोई जाता था इस्तरिया जाती थी तो वह फिर जाते थे और अपने दूसरी कोई और कुछ समगरी उनको दे देते थे अब यह प् देते हैं तो चेन वापिस कर देते हैं हमको सोने की उनके पास लोग जाते थे कुछ ना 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 कुछ स्रांकला को तोडते हैं सवाल पयादा करते हैं और एसे सवाल पयादा करते हैं जिसके व्यक्ति तो यह उनकी अधा चैने खास्य धाती और झशलिए लिए उनकी जो वानी हैं उनके जो पद हैं यह पूरे देश में पहले और अब हुट जादा रुची बढ़ी है अभी अमेरिका में, हालेंड में, पॉलेंड में, फिजी में, मारिश्रस में और दुनिया के अन्न देशों में भी कभी साथ की इन वार्णियों की प्रती काफी रुची फैली है उसके दो मुख्य कारण है एक तो साफ साफ बात कहते हैं तरकभून बात कहते हैं रस्त उठाने वाली बात कहते हैं और साइंटिफिक टेमपर की बात करते हैं ये इसलिए उनकी वार्णी दिन प्रती दिन फैलती जा रही है बढ़ती जा रही है और लोगों में रुची 35 भी हमने कर लिया था ये लोगमती वाला भी और अब मुझे ध्याना है रहा है वो नाबादास ने भक्त आज़को आपने नाबादास का भी अच्छा ये भी हो गया था हिंदु तुरु तुरु भी दे सकते हैं ना चल ये ठीक है तो कि आपने वो बताया था कि यही मघहर का वो गधा जैसे वो पनारस में स्वर का कहते थे या फिर अब पड़े पड़े के पत्तर हुआ लिख लिख हुआ जो इंट कहें कवीरा प्रेम की लगी नए इकोच इट है ना इस पर आए यहां से सुरू करें बस तीन पर थे ठीक है सरी था जी 37 वाला है कुछ चाहां जी हा 37 पेज परे सुखिया वह आगे ना पड़ी-पड़ी के पत्थर हां पड़ी-पड़ी के बात यह है कि यहां पर पड़-पड़ के पत्थर हुआ भया लिख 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 हुआ जो इंट कहे कवीरा प्रेम की लगी ना एक उचीट है ना पोती पड़-पड़ जगों हुआ पंडित भया ने कोई ढाई आखर प्रेम का पढ़े से पंडित हुए अगला मतलब इसमें दो दो लाइन हैं लेकिन पूरा पद इस तरह से है और बड़ा महत्पून पद है वह इस पे भी हलागी थोड़ी बाचित हो चुकी है अपनी इसके पहले लेकिन फिर वह अपने प पर क्या है कि करीब कविर साब के जन्मकाल के समय जो सिक्षा के पद्धती थी तो सब जगे एक कापी किताब पेन लब्द नहीं होते थे बहुत दुलब थे इस तरह से आज लब्दें ऐसे नहीं होते थे तो अक्षर ग्यान कराया जाता था कि जो इंट है उसका चूरा बन तरहाद या जाता था और बिचाने के बाद कि जैसे आ जो हम अक्षर लिखते हैं उस पर अंगली से लिखके चिखाया जाता था था इसलिए उन्हों नें इंट का पिटीक लिया कबीर साब कैसे संद हैं जो ऐसे प्रतिकों से बात करते हैं जो आपके आसपास मवजूद है और जिनके सुखाओं के बारे में जिनके प्रतीकों के बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं जैसे लोग पूछते थे कि अच्छा आप कहते हैं को मंदिर में नहीं है, मस्जिद में नहीं है तो इश्वर आस्मान में नहीं है, चान में नहीं है, सूरज में नहीं है, तो तहां है, तो वो कहते थे, कि जिस तरह मेहंदी में रंग है, अब मेहंदी हर जगे उपलब्द होती है, तो लोगों को बड़े जल्दी समझ में आ जाता था, गैर पड़े लिखे आदमी को बिना मारते हैं इस तरह सें तो लोगों को समझते हैं तक अच्छा वो हमारे भीतर ही रमा हुआ है solaeda अंदर आग दिखा जैसे तिल में तेल ऊपर से नहीं लिखाई देता लेकिन जब हम उसको पीशते हैं तो इसमें से तेल निकलता है तो कहते हैं कि इस तरह से आपके बीतर परमात्मा इस तरह से आपके अंदर रमा हुआ है आपसे बाहर कहीं नहीं है वह तो इस तरह से इंट का उदहन लेते हैं मतलब इंट जैसे सक्थ हो गया है जिस तरह से इंटूर के अपनी पढ़ाई कर रहा है तो पढ़ पढकर क तो कठोर हो गया ह槟 की पर लिखकर तुझे नरशिद्स होना चाहिए उट्निख कर तुम्हें एक इसमत मिछद्ची दरश्टि आना लेकर तुम्हें चोटे बड़े का भेद नहीं होना चाहिए लेकिन तुम पढ़ पढ़ के अब आज हम देखते हैं बड़े-बड़े अफसर हैं वो कितने कठोर हो गए हैं मनुस्री की चिंताओं को नहीं जानते तो वह कह रहे हैं कि पढ़ लेकर लोगों को चुनोती दे र हो गए हो तो तुम्हारे अंदर प्रेम की एक शीट नहीं यह जिसे दाख कहता हैं जिसको किसी चीज को चणब देते हैं तो जो धाग बनता है तो एसी पढ़ाई लिखाई का कोई लाब नहीं लड़ाई नहीं लड़ाई लिखाई वो है जिसमें संब्मेदन सीखता हो पूथी पड़ पड़ जगुमुआ पंडित भाया ना कोई आप ऐसा समझ रहे हो कि हमने पूथियां पड़नी और इस तरह से बहुत बड़े बड़े हम ग्यानी हो गए पित चुनोती थे ते यहां तो उन लोगों को कहते हैं जो पड़ने की फिरक्रिया में थे और यहां उन इस बिएति हैं कि आप अपने इस तरह से तो तोयुकित वार्ट है ना जो है आपके घर करने सिर काल मानने है कि राजा cotton जी रूचेश काट ले उसको अपने अहंकार को नष्ट करना पड़ेगा तो यह बात बात बंधने और पिर आगे वो कह रहे हैं सुख्या सब संसार है खावे और सो दुख्या दास कबीर है, जागे रोगे अब कबीरble साइब कहने की जागे वह ती कबीर को हर जागने वाले आग्मे के साथ हैंना आब नेखी सेरिटा जी है या कपिल जी है या विमी जी है या विनोट जी है या S.P. साब हैं तो इनको क्या पढ़ी है कि सनिवार को सभेरे आएं या रो जाएं पंदा मिलेट बात करें ठीक है सबकी अपनी दुनिया है सबको इश्वर की गरपास सबको साधन सबन है लेकिन कभीर साब को पढ़ें दिखें समझें एक क्या जब ये ये पीड़ा उन सब लोगों की है जो इस संसार को जागरूकता लाना चाहते हैं लोगों को जगाना चाहते हैं खुद भी जगना चाहते हैं खुद भी प्रिकासवान होना चाहते हैं उस प्रिकास से दूसरों को भी उजाला हो ऐसे जिनके अंदर प्रियास होता है वो लोग सभीरे से लिंक सारे साथ राज संडी का दिन है सοएंगे नौबजे तक खाय और सोए दुखी अदास कभी रहे है कि आपस फांच बजे से चिंटा होड़ वैटती है कि हम सबस्द को सुने बॉखी आदास का भी रहे हैं वो हर उस आदमी के लिये कहते हैं जो लोगए डुक्रे हो गए ख़िस शब कहते हैं कि आप इदे जंजग रुपता के लिए जागेंगे तो आपको दुख उठाना पड़ेंगे जागे अरुरुवे है ला वो दुखी है इस संसार की दसके हमने इस संसार को ऐसा बना लिया है उस समय की इस्थितियों को देखते हैं हम उस समय के इसी स्थितियों को देखते हैं जहां कपास बैदा करने वाला किसान जो है, उसके बच्चे के तन पर कपड़े नहीं है, मटका बनाने वाले कुमार जो है, जो सारे संसार को मटके बनाता है, घड़े बनाता है, कुमु बनाता है, और वो पानी पिलाता है, गर्मी में जिसमें पानी ठंडा रहता है ठंड में पानी गरम रहता है एक एक कंकड उसके बीनता है और वो खुद तूटे बटके में पानी बीता है वो उसके लिए चिंतित होते हैं जो जूते बनाता है उसके खुद के पैरों में जूते नहीं है वो लोगों के उन रिस्त् पर कप्ड़ा लाने के लिए लाने कितना सुरम करना कड़ता है वो हर उस वनुशम की बात करते हैं और इसलिए कहते हैं कि दुख्या सब संसार है थावे उसको क्या चिंदा है हमने एक ऐसी दूनिया बना ली है जिसमें जो लोगों को युसरम करने वाले लोग हैं जो मेहनत करने वाले लोग हैं उनके पास वो चीजें भी उप्रदब्द नहीं है जिनके भगदार है और दुखिया दास कबीर है दुखिया दास कबीर है तो ये दुख जो है उन लोगों का है जो जातने का प्रयास करते ह इस दुनिया को सुन्दर बनाना चाहते हैं तो इस पदम गोई कह रहा है मेरी क्याल से अब समय नो मज़िया है और यह सादो देखों जंक हो रहा ना है यह वाला पद भी कर लेते हैं दो मिनिट में उसके बाद समाउट करते हैं या या अभी यहीं रोग देते हैं आपके मन म इसमें जब आप बता रहे थे सुरेश जी तो मुझे वही ध्याना था कि जैसे जब तक मोदी जी नहीं आये थे तो दिली में ज्यादा यह होता था कि जो लुटियन्स डेली वाले हैं जो इंग्लिश स्वीकिंग बाहर से पढ़के आये हैं और उन्हें ही वो जैसे पूरे जग गयाता है उन्हें ही सब कुछ मालू है और जब मोदी जी आये तो बहुत वो हुआ कि जी यह तो पड़े लिखे नहीं है इनकी वही डिग्री नहीं है जो भी कुछ वो भी बहुत कुछ हुआ उसके उपर भी उच्छाला गया तो वही यहां के लोगों में इतना अहंक जो उसी में ही वो इतने वही वाली बात है कि पत्थर और इंट बने हुए थे और जो ग्राउंड रियालिटीज हैं जो जैसे आपने कहा कि जो कुमार बना रहा है उसकी पीड़ा ना वो उस पीड़ा का तो उनको एहसास नहीं सा तब ही हमारी वो पॉलिसी भी वैसी होती ही और तो काफी वो बदला कि क्योंकि हम ऐसे अपनी चल्चाओं में मोदी जी को बहुत दिसकास करते हैं क्योंकि कहीं न कहीं हमें कहीं बाते थीक है पर 90% तो हमें अच्छा ही लगता है तो उसमें और वो ही यही है कि जन जागरूपता लाने के लिए वो दुख तो सहना पड़ेगा ही यही किसी की पीडा को आप नहीं समझ पाए पीडा को समझोगे तभी उसको महसूस करोगे उसका खुद तुमें आभास होगा तभी तुम आगे कुछ उसके लिए कर पाऊगे तो वो मुझे लगे जब सुख्या संसार है तो वो ही मोदी जी को क्या जरूरत ह सुबह उठके इतनी जल्दी उठके पूरा देन अठारा चौबिस घंटे जो भी वो अपना देते हैं तो क्या जरूरत है तो दुख को पीडा को महसूस कर रहे हैं तभी बदलाव ला रहे हैं और तभी यह देश बदल रहा है तो बिलकुल आप ठीक बात करें हैं कि यह ज जो भी जिसको पीड़ा होगी उससमतर ही आलोचना सेहन करेगा सबी तरह के उसके पर प्रहार होंगे उसकी बदनामी होगी उसको लोग ना जाने क्या क्या बातें कहेंगे यह सबके साथ हुगा बदलाव कारी बेक्ति को सबसे पहले अपमान के लिए तैयार हो जाना चाहे कि जिस तरह से अंग्रेजी का भी बाद में राज हो गया, ऐसा पहले अन्म भासाओं का ऐसा था, तो उस पर वो प्रहार कर रहे हैं, और ये देखिए अंग्रेजियत के कारण हमारे देश में यही हुआ, कि जो लोग पत्थर जैसे लोग थे, कठोर जैसे लोग थे, ठीक है एक भासा उनको आती है, उसके वज़े से उन्होंने बर्चस सा कायम कर लिया था, या कर लिया है, लेकिन निश्चेत रूप से उसको तोड़ना चाहिए, अभी देखिए, हिंदी मीडियम में बहुत सारी पढ़ाई आ रही है, भासा इसलिए तो तुलसी दास भी लोग भा भासा पर गए, रस्खान लोग भासा पर गए, इसलिए गए, कि हमारे जो कम्म्निकेशन है, वो जब तक हम लोगों की जवान में नहीं बोलेंगे, गुरू नानक साहब हैं पंजाबी में गए, तो जब तक हम उनकी लोग भासा में बात नहीं करेंगे, तो बड़ी बात हो इसको तोड़ने के लिए उन्होंने ये बात कही जिस तरह से कोई ज़्यादा पढ़ लिखके या पोथी पढ़के कोई सुचता है कि मैं बहुत बड़ा ग्यानी हो गया हूं और यदि उसके मुन में प्रेम नहीं है तो उसका ग्यान किसी काम का नहीं है तो इस बज़े से कभ गें एक तरह से बारा गया है पागल हो गया है जो साच कहता है उसको मारन जोलते और chord है उसकी दे कि बाहभाही होती है वो कह रहा है कि साथ हो देखो जगवराना सांच का हो तो मारन नहावे जूते जगपते आना जूते के पीछे लोग भाग रहे हैं उस सक्षे कहने को मानने दोडते तो ये ओन्होंने गंजायस निकाली स्च्ची बातों को कहने की और उसके जो बाहर आवरन चागए हैं वो निकले तो हमारा प्रयास यह है कि हम उन आवरनों को दीरे दीरे दूर करें और आज के दिन जब हम अपने जीवन में जाएं इस सेशन के बाद तो पढ़रे के होने के बाजोद भी जो भी हमारे मन में कठोड़ता है चाहे हमारे साथ जो हमार सहकर्मी काम कर रहे हों चाहे हमारे घरों में कोई सिवक काम कर रहे हों चाहे बाजार में जाएं तो क्या हम इसको प्रैक्टिकल कर सकते हैं कि कुछ दो चार लोगों के साथ अपने उस व्योहार को परवर्टित करने का प्रयास करें और फिर उसके परड़ाम देखें तो आ करने पढ़ाने का जो कुछ भी मिला मुझे लगता है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वह पहुंचे तो आप सब को बहुत दो शुक्रिया कि आप एंट करेंगे ना बहुत ही सुन्दर बोला सुरेज जी कि उसमें तो कहते हैं नुधी को जाते हैं उनकी गोते लगवाले के लिए मैं जो सनसार आपने आवरण ओडें उनको संसार के लिए यूज करें बस जैसे जो भी एजुकेशन ली है या जो भी कुछ आपने डिगरी ली या शरी धारण किया तो सारा चीज़ें जो यूटिलाइज होनी है वो सत्य के प्रति होनी चाहिए बस तो डायमेंड को ना भूलें डायमेंड सभाव को नहीं बूलना बस यही करें बहुत अच्छा बहुत अच्छा हां जी सिंग साब कुछ बोलना चाहेंगे सिंग साब कपिल जी एक बार लोगों से भी सबसे कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा इन्होंने आपको कैसे समझा तो वो चीज का एक ही क्लाइन बोल देंग हमें फूरे से प्रैक्टिस भी करना है मैं भी प्रैक्टिस करता हूं और थोड़ी सी प्रैक्टिस भी अपन करें कुछ चीजें जो ना की हो उनको करके देखें तो ज्यादा असरकारी होगा बिल्कु यह गुरुबानी में जो गुरुगर्णशाहें में पंदरा मुझे य कबीर के हैं तो कभीर साथ का हीूज कांट्रिबूशिन इस बड़ा गुरुकरा चाहिए वह पंजाबी स्क्रिप्ट में है लेकिन उसमें सब भाशा है इसमें पर्शियन भी है उसमें तमिल भी है उसमें मराठी भी है और सब जितने अलग अलग एरियास के संत है न तो अपनी भाशा में उन्होंने जो लिखा वैसे कर जो करते हो डाला गिया है लेकर उसका स्कृप्ट्चर है वो पंजाबी में कर दिया गिया लोग बार्णी का सबसे पहला संग्रा गुरुगरंध साहब है और ये गुरुगरंध साहब का बहुत बड़ा कांट्यूशन है पूरे देश में जो संतों की वाणियां फैली हुई थी अम्रत समान उनको गुरुगरंध साहब में संग्रीत करके बहुत बड़ा काम किया है अपने उस समय में तो ये बहुत बड़ा काम हुआ है क्योंकि और डूसरी चीज है कि जिसे आज हम सिख्धर्म कहते हैं वहां के सरवुचिस्तान पर संतों की वाने बेटी हुई है ये एक बहुत बड़ी बात है कि संतों की वाणी सर्वोचिस्तान पर बैठी हुई है और उसी के हिसाब से वो पूरा पंथ या पूरा धर्म चलता है तो ये बहुत बड़ा कांटिविशन है कि और सब की रविदा साथ की वाणिया है दादू साथ की वाणिया है कबिर साथ की बाणिया है नानक साफ की बाणिया है सभी की बाणियों का वो मिला जुला पन्त है बहुत बड़ा उदारा ने दुनिया के सामने है यह जी कपिल की आप ओलिए बहुत बड़ा बड़ा धन्यवाद बहुत अच्छी तरह से आपने एक्स्पेंड किया और अच्छा डिस्केशन हुआ यह बहुत जरूरी पॉइंट आपने बताए कि एड्यूकेशन क्वालिफिकेशन एंड इन दी हुमेनिटी तब जाके आप जाके कुछ एक आगे पड़ पाओगे और सेल्फ बहुत इंपॉरंट है उसके बगएर आगे बढ़ना मस्क्ति हैं लोगों को कैसे जगाएंगे यह खुदी जागा नहीं है हम यह नहीं कहते हैं कि हम बुत हो जाएंगे कबीर हो जाएंगे लेकिन हम एक छोटे हम एक छोटे से दायरे में तो जागरत ह बच्चों में के जो अभी आज के सिस्टम में बस में इतनी बात करूंगा कि मैं कई स्कूलों में गया और जब मैं उनके बहुत बड़े उनकी प्रिंस्पल से या उनकी टीचर से बात करता हूं कि सिक्षा के माइने क्या है तो वह रटी रटाई सी कुछ परिवासा हैं उन संसकार और कोशल आपका नौलेग हो आपको संसकार हो और आप में कोशल हो किसी काम को आप कर पाएं यदि तीन चीज़ों में से एक चीज का भाव है तो आप सिक्षित नहीं है यदि आप में संसकार नहीं है भले आप कितने भी टेक्निकली स्ट्रॉंग हो है ना कितना भी आपको उस्तुकों का ग्यान हो लेकिन यह अंदर यह करुणा नहीं है तो उस इजुकीशन का कोई मतलब नहीं हो तो इसलिए यह जो त्रिमेंडी है ज्यान संसकार और और वोशल की यह तीन यदि कोई पढ़ा लेखा भी नहीं है यह तीन चीज जो उसमें हैं तो वह प्रु विनोच जी आप ओलिए विनोच जी हां जी हां यही जो पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ जो समझाया तो उसका सही अर्थ समझ में आया सुरेज जी बहुत-बहुत धन्यवाद यह पत का हम लोगों मुझे मतलब अर्थ पता ही नहीं था जी मतलब पढ़ने से जो है इंस सब्सक्तान को सौप्ट होना चाहिए और कुछ लोग उसको कठोर बन जाते हैं कि हम अलग श्रेणी में आ गए और प्रेम की जो है एक भून पढ़ते ही जो उसको वो नरम हो जाते हैं और अपने एजुकेशन की मीनिंग भी बहुत बढ़िया समझाई ग्यान, संस्कार और कॉशन, बहुत बहुत अच्छा लगए, धन्यवाज दगए. का सोरे भाई, भूला थी सब तत्तु नसाई. वो कहते हैं किस से बोलो, क्या बोलो, बोलने के बाद सब तत्तो नश्च्ट हो जाते हैं जो हमारी अन्भूती हैंना, बोलने में हम कितना बोलेंगे उस चीज को नहीं पासकते जो अन्भू में. तो मोना जी को जो अंदर जो बनवा हुए ना क्या बोलना ने इफ्जॉब कर लिया पूरा एक और पुर्वानी में एक शब्द है उपने मुझे एक्जेक्ट याद नहीं लेकिन गुंगे की मिठ्याई ही है जो गुंगे की मिठ्याई बोलते है जो जो गुंगे जो मिठ्याई खाता है बोल नहीं पाता है कि कैसा एक टेस्ट उसका जो लेकर उसको खुद को पता है जो गुगे केरी चंगरा खाये खाये मुस्काये भात वो अपिस को खाता है बस बहुत खाया में नहीं को प्रणा और आप बहुत अधर बहुत ऀन्येवाद श्रेशी क्पार्ण बहुत . हादंजी, थैंक यू औरिमीर। झेले शे रिखेले शेले शे शे शेखेड़ियों झेले शेखेजुिए झेले शेखेड़ियों